Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. Last video हमने किया था लोक नृत्य चैप्टर नंबर एट के अंतर्गत, और आज हम करेंगे इसी चैप्टर में, ये आपका सेकंड पार्ट है लोक नाट्य। तो आज ये चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। तो हम लोग पढ़ते भी बहुत ही अच्छे तरीके से हैं। पहले हम चैप्टर को बहुत अच्छे रीडिंग करते हैं, उसके बाद क्वेश्चन आंसर जो है वह एक पैराग्राफ में जितने भी क्वेश्चन होते हैं उन सभी को हम लोग याद करते हैं। तो इसी तरीके से चीजें जो हैं वो याद रह जाती हैं जब हम उनकी डिटेल पढ़ते हैं और फिर हम उनके एक एक क्वेश्चन के आंसर जो है वो लर्न करते हैं। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं लोक नाट्य। तो जिस तरीके से लोकगीत थे जन सामान्य के द्वारा गाए जाने वाले, उसी तरीके से लोक नृत्य थे, और आज हम कर रहे हैं लोक नाट्य। यह भी जन सामान्य के द्वारा वहाँ की जो भी क्रियाकलाप हैं लोगों के, उनके जो व्यवहार हैं, उनकी जो दिनचर्या है, और यहाँ तक कि उनकी जो शासन व्यवस्था है, राजनीति किस तरीके की है, ये सभी जो है वो नाटक के माध्यम से है लोगों द्वारा, जन सामान्य द्वारा दर्शाई जाती थी। तो ये जो है वह बहुत प्राचीन है। लोक नाट्य की परंपरा बहुत पुरानी है। लोक नाट्य की कथाएं, संवाद और गीत लोक मानस में प्रचलित और उनकी रुचि के अनुरूप होते हैं। ये जन सामान्य के लिए मनोरंजन के लिए उन्हीं के द्वारा मंचित किए जाते हैं। तो आप लोगों ने भी देखा होगा कि गांवों में ही देखते हैं कि वहाँ लोग जो हैं वह अपनी पुरानी रीति रिवाजों को, चीजों को नाटक के माध्यम से दिखाते हैं, जिनको वो लोग बहुत ही मनोरंजन के साथ देखते हैं। वर्तमान में ऐतिहासिक, पौराणिक और लोक कथाओं के साथ साथ राजनीतिक शासन व्यवस्था और ये सब घटनाक्रम जो है यह भी लोक नाट्यों में दिखाया जाता है। राजस्थान के लोक नाट्य बहुरूपी और बहुरंगी हैं, ठीक है, बहुत रूप लिए हुए हैं और बहुरंगी हैं, इसीलिए राजस्थान को रंगीला राजस्थान कहा जाता है। अरावली के पर्वतीय क्षेत्रों में भीलों, मीणों, बंजारों, सहरियों और गरासियों, ये सभी क्या हैं, जनजाति हैं। इनकी रंगमयी संस्कृति की झलक देखने को मिलती है। कहाँ? अरावली के पर्वतीय क्षेत्रों में। इनका प्राकृतिक परिवेश तथा देवी देवताओं की आस्था, जीवन नृत्य, नाट्य और रंगीन परिधान में डूबी संस्कृति का कारण है। तो इनका जो वातावरण यानी प्राकृतिक परिवेश ही ऐसा होता है कि उन इनके द्वारा जो इनके जो देवी देवता होते हैं इनके प्रति इनकी आस्था होती है, यह भी इनके नाटकों में देखने को मिलती है। राजस्थान के मरुस्थलीय क्षेत्रों में कठिन परिश्रम करने वाले लोगों के मनोरंजन का कार्य सरगणा, नट, मिरासी, भाट, भांड, नामक पेशेवर जातियों के लोग करते हैं। इनके वार्तालाप व्यंग्य विनोद प्रधान होते हैं। अलवर भरतपुर क्षेत्र के लोक नाट्यों में राजस्थान, हरियाणा और उत्तर प्रदेश की लोक संस्कृतियों का मिला जुला रूप दिखाई देता है, ठीक है, क्योंकि अलवर भरतपुर जो है वो राजस्थान और उत्तर प्रदेश इसकी बिल्कुल सीमा पर ही है और उसके बाद हरियाणा का जो है वह भी यहाँ टच दिखाई देता है। धौलपुर, सवाई माधोपुर आदि क्षेत्रों के लोक नाट्यों पर ब्रज भूमि की संस्कृति का प्रभाव दिखाई देता है। राजस्थान के लोक नाट्य जो हैं प्रचलित हैं। देखिए सबसे पहले क्या है, ख्याल। ख्याल 18वीं सदी की शुरुआत से ही राजस्थान के लोक नाट्यों में शामिल थे। इन ख्यालों की विषय वस्तु पौराणिक या वीर आख्यान से संबंधित तो होती है, जिनमें ऐतिहासिक तत्व भी होते हैं कि जो भी हमारे जो महाराजा हुए, राजा हुए, इन्होंने जिस वीरता से सामना किया दुश्मनों का, ये जो भी पुराणों में जो चीजें हैं उन सभी को दिखाने के लिए क्या है, ख्याल जो है वो किए जाते हैं, ठीक है, जिनमें ऐतिहासिक तत्व भी होते हैं, यानी इतिहास में जो भी चीजें होती हैं वह इनमें हमें दिखाई देती है। भौगोलिक अंतर के कारण इन ख्यालों ने विभिन्न रूप धारण कर लिए। इनमें भाषागत के स्थान पर शैलीगत भिन्नता भी दिखाई देती है। इन ख्यालों में कुछ विशेषताएं निम्न प्रकार होती हैं। तो क्या-क्या विशेषताएं होती हैं? कुचामनी ख्याल। कुचामनी ख्याल के प्रवर्तन प्रसिद्ध लोक नाट्यकार लक्ष्मी राम ने किया। तो कुचामनी ख्याल के प्रवर्तन जो हैं वो कौन है? लक्ष्मी राम। ख्याल परंपरा में उन्होंने अपनी शैली का समावेश किया। लक्ष्मी राम द्वारा रचित ख्यालों में से चांद नीलगिरी, राव रिणमल तथा मीरा मंगल प्रमुख हैं। उगम राज भी कुचामनी ख्याल के प्रमुख खिलाड़ी हैं। इस शैली की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। इसका रूप आपेरा जैसा है, इसमें लोकगीतों की प्रधानता है, इसका प्रदर्शन खुले मंच पर किया जाता है, इनमें स्त्री चरित्रों का अभिनय पुरुष पात्रों द्वारा किया जाता है। तो कौन करते हैं इस ख्याल में? पुरुष जो है वह क्या करते हैं? अभिनय करते हैं। इस ख्याल में संगत के लिए ढोल वादक, सहनाई वादक, ढोलक व सारंगी वादक मुख्य सहयोगी होते हैं। इन ख्यालों की भाषा सरल होती है और सामाजिक व्यंग पर आधारित विषय चुने जाते हैं। तो आप लोगों को बस इतना ही याद रखना है कि कुचामनी ख्याल जो है इसके प्रवर्तक कौन है? नाट्यकार लक्ष्मी राम, ठीक है। और इसमें कौन करते हैं अभिनय? पुरुष करते हैं स्त्री चरित्र का अभिनय। सेकंड है शेखावटी ख्याल। चिड़ावा निवासी नानू राम इस शैली के मुख्य खिलाड़ी रहे हैं। कौन? चिड़ावा निवासी नानू राम। किस ख्याल के? शेखावटी ख्याल के। उनके स्वरचित ख्यालों में प्रमुख है हीर रांझा, हरिचंद, भरतहरी, जयदेव कलाली, ढोला मरवड़ और आल्हादेव। इस लोकनाट्य शैली की विशेषताएं क्या हैं? प्रभावी पद संचालन होता है, पैरों का संचालन, संप्रेषणीय शैली में भाषा और मुद्रा में गीत गायन, वाद्य में प्राय हारमोनियम, सारंगी, सहनाई, बांसुरी, नक्कारा, ढोलक, इन सभी का प्रयोग होता है। किसमें? शेखावटी ख्याल में। इसके प्रमुख जो खिलाड़ी रहे हैं वो कौन है? नानूराम। शेखावटी इलाके में नानूराम के शिष्य दुलिया राणा के ख्याल प्रमुख बहुत लोकप्रिय हैं। गीतमय संवाद उनके ख्यालों को साहित्यिक तथा रंगमंच के अनुकूल बनाते हैं। दूलिया राणा के परिवार के लोग ही इन ख्यालों में होने वाले व्यय का वहन करते हैं। जो भी खर्च होता है वो इनके परिवार के लोग ही करते हैं। किसके? दूलिया राणा के। दूलिया राणा कौन है? जो नानू राम हैं, जो मुख्य खिलाड़ी हैं शेखावटी ख्याल के, उनके शिष्य हैं। नेक्स्ट है थर्ड नंबर पर जयपुरी ख्याल। गुणी जनखाना के कलाकार जयपुरी ख्यालों में भाग लेते थे। इस ख्याल की कुछ निजी विशेषताएं हैं, जैसे स्त्री पात्रों की भूमिका का निर्वहन स्त्रियां ही करती हैं। इस ख्याल में नए प्रयोगों का अत्यधिक संभावनाएं हैं। इसमें समाचार पत्र, कविता, संगीत, नृत्य, गान, अभिनय का सुंदर समावेश मिलता है और इसमें जोगी जोगन, कान गुजरी, मियाँ बीबू, पठान, रसीली तांबुल तांबोलन आदि हैं। तो जयपुरी ख्याल में अंतर क्या है कि यहाँ पर स्त्रियां जो हैं वह खुद ही अपनी भूमिका का निर्वहन कर रही हैं और नई नई चीजें जो है वो यहाँ पर देखने को मिलती हैं। हैला ख्याल। हैला ख्याल दौसा, लालसोट और सवाई माधोपुर क्षेत्र के प्रसिद्ध प्रसिद्ध लोक नाट्य हैं। इस ख्याल के प्रमुख प्रेरक शायर हैला थे। ठीक है, हैला ख्याल के कौन थे? शायर हैला। बम यानी कि बड़ा नगाड़ा, हमें पता है, हम पहले लोक नृत्य में देख चुके हैं बम का अर्थ, इसका अर्थ होता है नगाड़ा। इसके प्रयोग के साथ इस ख्याल का प्रारंभ होता है, साथ में नौबत बजाया जाता है। इस ख्याल की प्रमुख विशेषता है हैला देना। इसका अर्थ क्या है? लंबी टेर में आवाज देना। अगला है कन्हैया ख्याल। तो इन चीजों को आप थोड़ा-थोड़ा याद रखिएगा कि इनके जो कलाकार हैं वो कौन है और किनके द्वारा ये किया जा रहा है, स्त्री द्वारा या पुरुषों द्वारा। कन्हैया ख्याल। कन्हैया ख्याल करौली, सवाई माधोपुर, धौलपुर, भरतपुर और दौसा क्षेत्र का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। लोक नाट्य है। इस ख्याल में कही जाने वाली मुख्य कथा को कहन तथा मुख्य पात्र को मेड़िया कहा जाता है। तो कन्हैया ख्याल में मुख्य कथा को कहन और मुख्य पात्र को मेड़िया कहा जाता है। तुर्रा कलंगी ख्याल। मेवाड़ के शाह अली और तुकनगीर नामक संत पीरों ने 400 वर्ष पूर्व तुर्रा कलंगी की रचना की। तुर्रा को शिव और कलंगी को पार्वती, इनका प्रतीक माना जाता है, ठीक है। तुर्रा को किसका? शिव का और कलंगी को पार्वती का प्रतीक माना जाता है। तुकनगीर तुर्रा के तथा शाह अली कलंगी के पक्षकार थे। इनके शिव शक्ति संबंधी विचारों को लोगों तक पहुंचाने का मुख्य माध्यम काव्य में रचनाएं थी, जिन्हें दंगल के नाम से जानते हैं। इसके संवादों को बोल कहते हैं और ये काव्यात्मक होते हैं। तुर्रा कलंगी के सर्वप्रथम खेले गए ख्याल का नाम तुर्रा कलंगी का ख्याल है। इसकी प्रकृति गैर व्यवसायिक है। इसमें 20 फुट ऊंचा रंगमंच बनाकर उस, उसकी राजस्थानी शैली में भरपूर सजावट की जाती है। इस लोक नाट्य में दर्शक में भाग लेने की सर्वाधिक संभावनाएं होती हैं और इसमें चंग जो है वो बजाया जाता है। इस ख्याल के मुख्य केंद्र गोसुंडा, चित्तौड़, निम्बाहेड़ तथा नीमच, जो कहाँ है? मध्य प्रदेश में। इन स्थानों पर इस ख्याल के सर्वश्रेष्ठ कलाकार हैं सोनी जयदयाल, चेतराम, हमीद बेग, ताराचंद और ठाकुर ओंकार सिंह आदि। किसके? तुर्रा कलंगी ख्याल के। यहाँ पर आप याद रखिएगा कि तुर्रा का अर्थ क्या है? शिव से है, और कलंगी जो है वो किसकी प्रतीक है? पार्वती के प्रतीक हैं। काफी समय पहले का ये ख्याल है और मेवाड़ के शाह अली और तुकनगीर नामक संत पीरों ने इसकी रचना की थी। इसके अलावा इसके कलाकार हैं सोनी जयदयाल, चेताराम, हमीद बेग, ताराचंद और ठाकुर ओंकार सिंह। नेक्स्ट है गवरी। वादन, संवाद, प्रस्तुतिकरण और लोक संस्कृति के प्रतीकों मेवाड़ के भीलों की गवरी अनूठी है। इसमें पौराणिक कथाओं, लोक गाथाओं और लोक जीवन की विभिन्न झांकियों पर आधारित नृत्य नाटिकाएं होती हैं। तो गवरी क्या है? नृत्य भी है। गवरी एक धार्मिक लोक नाट्य है जो शिव भस्मासुर की कथा पर आधारित है। रक्षाबंधन के दूसरे दिन भादवा कृष्णा एकम को खेड़ा देवी से भोपा गवरी मंचन की आज्ञा लेता है। इसके बाद पात्रों के वस्त्र पहनते हैं। पात्र मंदिरों में धोख देकर नौ लाख देवी देवता, चौसठ योगिनी और बावन भैरों को याद करते हैं। गवरी सवा महीने तक खेली जाती है। इस अवधि में शराब, मांस, हरी सब्जी जो है वो नहीं खा सकते। जिस गांव से गवरी आरंभ होती है तो वही गांव जो है वो क्या करता है, उसका खर्चा वहन करता है। गवरी के मुख्य पात्र जो है वो क्या है? बूढ़िया। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन है, एग्जाम में पूछी जा चुकी है। गवरी के मुख्य पात्र बूढ़िया भस्मासुर का जप होता है। राया स्त्री रूप में पार्वती और विष्णु की प्रतीक होती है। झामटिया लोक भाषा में कविता पाठ करता है। खड़गड़िया खड़कड़िया उसे दोहराते हुए जोकर का काम करता है। बूढ़िया खटकड़े के संवाद में पूरक बनता है और अन्य पात्र खेला जाता है। तो ये क्या है? सभी पात्र हैं। गवरी में केवल पुरुष पात्र होते हैं, ठीक है। अब गवरी में कौन होते हैं? केवल पुरुष। इसमें गणपति, भमरिया, मेयावड़, मीणा, कानगुजरी, जोगी, खाड़लिया भूत, लाखा बंजारा, नटड़ी तथा माता और शेर के खेल होते हैं, ठीक है। तो ये क्या है? ये सब ख्याल हैं। तो ये सब जो है वो प्रस्तुति कौन करते हैं? पुरुष करते हैं। नेक्स्ट देखिए, रम्मत। होली के अवसर पर जितने प्रकार के लोकानुरंजन राजस्थान में प्रचलित हैं, उनमें रम्मत का विशिष्ट स्थान है। विशिष्ट स्थान है रम्मत जैसलमेर में, फलौदी में और बीकानेर में यहाँ आयोजित होता है। इसमें राजस्थान के लोक नाट्यों और महापुरुषों पर रचित काव्य रचनाओं को रंगमंच के ऊपर मंचित किया जाता है। मनीराम व्यास, तुलसीराम, फागू महाराज, सुआ महाराज, तेज कवि आदि रम्मतों के प्रमुख रचयिता हैं। तेज कवि जैसलमेरी ने रम्मत का अखाड़ा श्री कृष्ण कंपनी के नाम से चालू किया। सन 1943 में उन्होंने स्वतंत्र बावनी की रचना की और उसे महात्मा गांधी को भेंट कर दी थी। किसने? तेज कवि जैसलमेरी ने। रम्मत का जो अखाड़ा है वह श्री कृष्ण कंपनी के नाम से चालू किया था। ये लाइन इंपॉर्टेंट है। और सन 1943 में उन्होंने क्या किया था? स्वतंत्र बावनी की रचना की और उसे महात्मा गांधी को भेंट कर दिया था। रम्मत की सर्वाधिक उल्लेखनीय विशेषता है उसकी साहित्यिकता। इस व्यावसायिकता के युग में रम्मत आज भी सामुदायिक लोक नाट्य का रूप लिए हुए हैं। रम्मत की मूल ऊर्जा टेरिये होते हैं और रम्मत की मंच योजना खुले मोहल्ला या मंडी में होती है। बड़े बड़े लकड़ी के पाटों पर राजा रानी के बैठने के लिए छतरी नुमा सिंहासन बनाया जाता है। मुख्य मंच के चारों ओर दर्शक बैठते हैं। ऊँचे मंच पर वादक नगाड़ा, तबला, झांझ, चिमटा, तंदूरा, ढोलक, हारमोनियम आदि लेकर एक कोने में बैठते हैं। टेरिये के बोल के साथ पात्र नाचते हुए अपनी कला प्रदर्शित करते हैं। बीकानेर की रम्मत में आचार्यों की चौक की अमर सिंह राठौड़ की रम्मत, बिस्सों के चौक की चौबेल नौटंकी की रम्मत और किकाड़ी व्यासों के चौक की जमुना दास जी की रम्मत जो है वह प्रसिद्ध है। और ये कब होती है? होली के अवसर पर। अगला देखिए तमाशा। तमाशा जयपुर का प्रसिद्ध लोक नृत्य लोक नाट्य है। यह महाराजा प्रताप सिंह के काल में शुरू हुआ था। भट्ट परिवार परंपरागत रूप से आज भी तमाशा का लोकमंचन करता है। फूलजी भट्ट, गोपी कृष्ण भट्ट, वासुदेव भट्ट इस परंपरा को जीवित रखे हुए हैं। गोपीचंद और हीर रांझा मुख्य तमाशे होते हैं जो यहाँ किए जाते हैं। तमाशे का आयोजन खुले मंच पर होता है, जिसे क्या कहते हैं? अखाड़ा। संगीत, नृत्य और गायन इन तीनों की तमाशे में प्रधानता होती है। तो तमाशा कहाँ का प्रसिद्ध है? जयपुर का प्रसिद्ध है। कब शुरू हुआ था? महाराजा प्रताप सिंह के काल में।
नेक्स्ट देखिए स्वांग। लोक नाट्यों में स्वांग की भी एक परंपरा है। स्वांग का अर्थ क्या होता है? विशेष ऐतिहासिक, पौराणिक, लोक प्रसिद्ध या समाज में प्रसिद्ध चरित्र, देवी देवताओं की तरह मेकअप करना, वेशभूषा धारण करना। स्वांग गाँवों में अधिक प्रचलित है। इसका कलाकार जो है वो कौन है? बहरूपिया कहलाता है। इसका कलाकार जो होता है, जो भी इसको करता है उसको क्या कहते हैं? बहरूपिया कहते हैं, क्योंकि वह क्या करता है? देवी देवता की तरह है, अपना रूप जो है वो धारण करता है, मेकअप करता है, कपड़े पहनता है और फिर क्या करता है? स्वांग। इस विलुप्त प्राय कला का सबसे नामी कलाकार केलवा का परशुराम है। तो ये क्या है? ये कला विलुप्त हो गई है और इसके जो नामी कलाकार का नाम याद रखना है केलवा का परशुराम। इसके प्रसिद्ध कलाकार जानकी लाल भांड भीलवाड़ा, इन्होंने भारत उत्सवों में राजस्थान का प्रतिनिधित्व किया था। किसने किया था? स्वांग के प्रसिद्ध कलाकार कौन है? जानकी लाल भांड। तो यहाँ पर इस डब्बे को भी देखते हैं, क्या आप जानते हैं इसमें क्या लिखा है? दूल्हे की बारात जब लड़की वाले के यहाँ चली जाती है तब पीछे से वर पक्ष की महिलाओं द्वारा वर वधु की नकल के रूप में जो स्वांग प्रदर्शित किया जाता है उसे टूटिया, टूंटकी अथवा खोड़िया निकाला कहते हैं। इसमें एक महिला वर तथा दूसरी वधु बनती है और उनका नकली विवाह कराया जाता है। इसका एकमात्र उद्देश्य असली वर वधु को आधि व्याधि से मुक्त रखने की मनोकामना है। तो ये सब तो आप भी जानते हैं। नेक्स्ट है लीला नाट्य। अब ये लीला नाट्य क्या है? राजस्थानी लोक नाट्यों में लीला नाट्यों की महत्वपूर्ण भूमिका है। रामलीला और रासलीला के अतिरिक्त लीलाओं के कुछ और रूप भी प्रचलित हैं, जैसे रावलों की रामत, समया गवरी, सनकादिकों की लीलाएं, गरासियों की गोर लीलाएं, रामलीला और कृष्ण लीला। तो ये क्या है? ये सभी लीलाएं हैं। रास लीलाओं में श्री कृष्ण के बाल्यकाल, किशोरावस्था की लीलाओं का प्रस्तुतिकरण किया जाता है। फुलेरा, जयपुर, असलपुर, हरदौड़ा, गुंडा आदि में रासलीला की अनेक मंडलियां हैं। रासलीला का मुख्य प्रायोजन भगवान राम के जीवन प्रसंगों का जीवंत चित्रण होता है। ठीक है, तो यहाँ पर राम जी के जीवन प्रसंगों का जीवंत चित्रण किया जाता है किसमें? इन लीलाओं में। इसके प्रस्तुतिकरण में भरतपुर, पाटूदा तथा बिसाऊ की अपनी अलग पहचान है। राम जीवन से संबंधित महत्वपूर्ण समयों को इस नाट्य शैली में प्रस्तुत किया जाता है। इसमें नृत्य, गीत एवं विभिन्न वादों का प्रयोग किया जाता है। गौर का आयोजन गरासियों द्वारा वैशाख शुक्ल चतुर्थी को बख्योर की गणगौर के नाम से किया जाता है। इसमें लकड़ी की गौर और हंसर को गरासिया स्त्रियां अपने सिर पर रखकर नृत्य करती हैं। इनके बीच में पुरुष मुखौटा लगाकर तलवारबाजी का प्रदर्शन करते हैं।
सनकादिकों की लीलाएँ राजस्थान में प्रसिद्ध हैं। इन लीलाओं के प्रमुख अखाड़े घोसुंडा और बस्सी हैं। घोसुंडा में राधा कृष्ण के युगल स्वरूप और रासदी लीलाओं का आयोजन किया जाता है। अवतारों के चेहरे विभिन्न प्रकार के मुखौटे धारण किए रहते हैं। बस्सी में ब्रह्मा, गणेश, कालिका, हिरण्यकश्यप, नरसिंह अवतार आदि की झांकियाँ भी प्रदर्शित किए जाते हैं। तो देखिए, यहाँ पर समझाने का तो कुछ है ही नहीं, क्योंकि बिल्कुल डिटेल में ये चीजें जो है वो बताई जा रही हैं कि ये चीजें जो है वो किस तरीके से की जाती हैं। नेक्स्ट है नौटंकी। धौलपुर, करौली, अलवर, गंगापुर, भरतपुर और सवाई माधोपुर, यहाँ पर नौटंकी का खेल प्रचलित है। नौटंकी के नाटकों में रूप बसंत, नकाबपोश, सत्यवादी हरिश्चंद्र, राजा भर्तरी आदि प्रमुख हैं। प्राय विवाह, सामाजिक समारोह, मेलों, लोक उत्सवों, यहाँ पर नौटंकी जो है वह इसका आयोजन होता है। लास्ट है चार बैंत। चार बैंत टोंक का प्रसिद्ध लोक नाट्य है, ठीक है, बिल्कुल चैप्टर के एंड में ही टॉपिक है चार बैंत, याद रखना है कहाँ का लोक नाट्य है, टोंक का। यह संगीत दंगल के रूप में खेला जाता है। इसका प्रारंभ टोंक के नवाब फैजुल्ला खां के शासनकाल में करीम खां निहंग द्वारा किया गया। इस लोक नाट्य में गायक ढप बजाता हुआ घुटनों के बल बैठ खड़े होकर गाकर अपनी बात कहता है। किसमें? चार बैंत में। तो हमने लोक नाट्य जो है यह भी कंप्लीट कर लिए हैं। चैप्टर एट आपका कंप्लीट होता है। लोक नृत्य जो है वो आपको बहुत आसानी से याद हो जाएँगे, चैप्टर पढ़ने के बाद भी हो जाएँगे। और लोक नाट्य जो है ये थोड़ा सा आपको डिफिकल्ट लग सकता है, लेकिन क्वेश्चन आंसर जब हम करेंगे तो वहां आपको ये चीजें समझ में आएँगी। तो चलिए अब हम करते हैं अभ्यास प्रश्न। तो बहुचयनात्मक प्रश्न है, गींदड़ नृत्य का संबंध किस क्षेत्र से है? तो फटाफट से आपको इसका आंसर देना है, मेवाड़ का, बारमाड़, मारवाड़ का, शेखावटी का या बाड़मेर का, ठीक है। आपको बताना है ये गींदड़ नृत्य के बारे में आप बहुत अच्छे से जानते हो। कच्ची घोड़ी नृत्य किस अवसर पर किया जाता है? होली पर, विवाह पर, तीज पर या नवरात्रि पर? तो बिल्कुल आपको पता है कहाँ कब किया जाता है। तो यहाँ पर बी और डी ऑप्शन जो है वो इसको मैं क्रॉस कर देती हूँ, आपको बताना है होली पर किया जाता है या तीज पर। ढोल नृत्य किस जिले से संबंधित है? तो ढोल किस जिले से संबंधित है? जालौर, सीकर, जयपुर या प्रतापगढ़। तो यहाँ भी मैं आपके लिए दो ऑप्शन ही छोड़ती हूँ, आपको बताना है जालौर या जयपुर। लच्छी राम का संबंध किस लोक नाट्य से है? शेखावटी ख्याल से, कुंचामनी ख्याल से, जयपुरी ख्याल से या हैला ख्याल से? बिल्कुल हमने लोक नाट्य जो है वो आज के ही वीडियो में पढ़े हैं, आपको बताना है लक्ष्मी राम का संबंध किस लोक नाट्य से है। तो मैंने दो तीन बार जो है इनका नाम लिया था। चार बेंत कहाँ का प्रसिद्ध लोक नाट्य है? बिल्कुल अंतिम जो टॉपिक है जो हमने बिल्कुल अभी पढ़ा था, चार बेंत, तो कहाँ का लोक नाट्य है? आपने देखा दौसा, टोंक, जैसलमेर या कोटा। तो कहाँ का? टोंक का। तो इन पाँचों के आंसर जो है कमेंट बॉक्स में आपको देना है। ये आपका क्या है? होमवर्क है, ठीक है।
स्वांग से आप क्या समझते हैं? तो स्वांग हमने बिल्कुल अभी पढ़ा था, तमाशा लोकनाट्य किसके शासनकाल में प्रारंभ हुआ था? तो पढ़ा था हमने महाराजा प्रताप सिंह के काल में प्रारंभ हुआ था और जयपुर का प्रसिद्ध है तमाशा, ठीक है। तो इस तरीके से चैप्टर कंप्लीट होता है। ऐसे ही क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी को स्वतंत्र भावनी की प्रति किसने भेंट की, हेला ख्याल किस क्षेत्र का प्रसिद्ध लोकनाट्य है, तेरह ताली नृत्य किस लोक देवता की आराधना में किया जाता है, गैर नृत्य में कौन से वाद्य यंत्र प्रयुक्त होते हैं, अग्नि नृत्य किस संप्रदाय से संबंधित है और भवाई नृत्य के कलाकार कौन है। तो ये जो क्वेश्चन है अभ्यास प्रश्न, ये तो आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से इनको याद कर लेने हैं, रट लेने हैं। चैप्टर आपने पढ़ा है बहुत अच्छे से, नहीं आ रहा है तो चैप्टर को वापस पीछे जाकर जो है वो दोबारा से पढ़िएगा। मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you.